Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूं दोस्तों एक दिग्गज एफएमसीजी सेक्टर को बिलोंग करने वाली रिटेल की कंपनी है दोस्तों। शानदार स्टॉक है ये, एक पिज़्ज़ा की चेन चलाने वाली, Dominos पिज़्ज़ा की चेन चलाने वाली दिग्गज कंपनी है। बात कर रहा हूं दोस्तों Jubilant FoodWorks के स्टॉक की। बेहतरीन स्टॉक है दोस्तों, लॉन्ग टर्म का पॉइंट ऑफ व्यू बनाइए, इसे अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते चलिए। बहुत ही शानदार स्टॉक है दोस्तों ये। तो दोस्तों बात कर रहा हूँ दिग्गज कंपनी Jubilant FoodWorks के बारे में। बेहतरीन कंपनी रिटेल सेगमेंट की एफएमसीजी स्टॉक आप कह सकते हैं, बीएसई एनएसई दोनों में लिस्टेड है। शानदार कंपनी Dominos की चैन चलाती है कंपनी, बहुत ही शानदार बिजनेस है इसका। आज एनएसई पे 10 सितंबर को करीब करीब पौने एक दो परसेंट तेज है, उनतालीस रुपये से ज़्यादा की तेज़ी, बाईस सौ पैंसठ रुपये के आसपास adjusted closing price. Previous close दो हज़ार दो सौ पच्चीस, दो हज़ार दो सौ पचपन का आज ओपन हुआ था। तेईस सौ नौ दिन का हाई, वहीं चौबीस सॉरी बाईस सौ चालीस रुपये आज दिन का लो स्टॉक ने लगाया है दोस्तों। तो शानदार स्टॉक है, लॉन्ग टर्म का विजन बनाइए और आपको अच्छा पैसा बना के जरूर देगा। आइए इसकी रिटर्न की प्रोफाइल देखते हैं, अब तक कैसा पैसा इसने निवेशकों को दिया। तो आज बीएसई में करीब एक दशमलव छः आठ परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। बीते एक वीक के अंदर Jubilant FoodWorks का स्टॉक अपने निवेशकों को दोस्तों जो रिटर्न कमा के दोस्तों दे चुका वो एक दशमलव दो जीरो परसेंट के निगेटिव रिटर्न दिया है। एक महीने में स्टॉक साढ़े बीस परसेंट से ज़्यादा की रैली कर चुका है दोस्तों। वहीं 2020 के अंदर सैंतीस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न कमा के दिए हैं। एक साल में स्टॉक 87 परसेंट से ज़्यादा की रैली कर चुका है दोस्तों। तीन साल में स्टॉक ने 227 परसेंट के रिटर्न दिए हैं। वहीं 10 साल में स्टॉक ने अपने निवेशकों को दिए हैं शानदार मल्टी बैगर रिटर्न। तो आप इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना कतई ना बोलिए। जब भी गिरावट हो इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते चाहिए। सात सौ उनसठ परसेंट के रिटर्न देके पैसे को दोस्तों साढ़े आठ गुना लगभग लगभग कर दिया है दस साल के अंदर। बढ़िया कंपनी है, पर आगे आने वाला सिनेरियो इसके लिए और ही ज़्यादा गोल्डन टाइम होने वाला है दोस्तों। 10 सितंबर को बाईस सौ पैंसठ पे क्लोज होता है। वॉल्यूम जो ट्रेड हुए तेरह लाख बाईस हज़ार चार सौ नब्बे शेयर के, फेस वैल्यू दस रुपये की है। एक हज़ार सतहत्तर बावन वीक लो और तेईस सौ नौ रुपये का बावन वीक हाई इसने आज के दिन ही लगाया है दोस्तों। तो बढ़िया स्टॉक है, लॉन्ग टर्म में यही सारे स्टॉक पैसा बना के देंगे, वो आप देख भी रहे हैं। बीते एक साल में 87 परसेंट की रैली कर चुका है दोस्तों। रिटेल सेगमेंट की कंपनी है। मार्केट कैपिटल इसका दोस्तों उनतीस हज़ार नौ सौ उन्यासी करोड़ का एक लार्ज कैप स्टॉक है। वैल्यूएशन थोड़े से महंगे हो चुके हैं इस समय, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं। एफएमसीजी सेक्टर हमेशा पैसा बनाता है, ये पैसा बनाता ही रहेगा। करेक्शन में आप इसे जरूर एंट्री कीजिएगा। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। प्रमोटर के पास इकतालीस दशमलव नौ चार परसेंट की होल्डिंग है। एफ I A के पास तीस दशमलव नौ चार परसेंट की होल्डिंग, म्यूचुअल फंड के पास पंद्रह दशमलव दो तीन परसेंट की होल्डिंग, इंश्योरेंस कंपनियां इसमें चार दशमलव आठ जीरो परसेंट, नॉन इंस्टीट्यूशन में छः दशमलव जीरो सात परसेंट, अदर डी I के पास पॉइंट वन नाइन परसेंट की होल्डिंग, अदर के पास वहीं अदर डी I के पास पॉइंट एट थ्री परसेंट का स्टेक जुबिलेंट के स्टॉक के अंदर दोस्तों देखने को मिल रहा है। मेजोरिटी शेयर होल्डर प्रमोटर हैं, प्लेज मोटर होल्डिंग इसमें तीन परसेंट इसके शेयर गिरवी रखे हैं प्रमोटर के।
म्यूचुअल फंड की 26 स्कीमों ने पंद्रह दशमलव दो तीन परसेंट की होल्डिंग लगा रखी है। एफआईआई की 324 स्कीमों ने तीस दशमलव नौ चार परसेंट की होल्डिंग रखी है। Promoter with highest holding Jubilant consumer private limited के पास इकतालीस दशमलव नौ चार परसेंट की होल्डिंग है। Highest public share holder UTI equity fund के पास 2.83% का स्टेक है। यूटीआई के बारे में आपको बात बताना चाहता हूं दोस्तों, यूटीआई एमसी का स्टॉक भी अभी आगे आने वाले समय में आईपीओ लाने वाला है, तो अच्छा स्टॉक रहेगा, पैसा लगेगा इसमें, अच्छा से लगाइएगा, पैसा बनेगा। हम आप जैसे जो रिटेल निवेशक है महज तीन परसेंट के पास होल्डिंग देखने को मिल रही है जुबिलेंट के स्टॉक में, तो दिग्गज कंपनी लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा बना के जरूर देगा। ऐड कीजिए, हर गिरावट में बढ़िया रिटर्न हमेशा कमा के दिया है इसने अपने निवेशकों को।